नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM Vision में। आज के इस वीडियो में हम लोग class 12 History के सेकेंड टर्म के Model Paper Set 2 के solution को देखेंगे प्यारे बच्चों। इससे पहले हम लोगों ने Economics के सेट 1, History के सेट 1 और Geography के सेट 1 का solution को देख लिया है। अगर आपने इन सभी के solution को नहीं देखा है तो आप चैनल पे विजिट कर सकते हैं, या तो Playlist का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लोग उसे वहां से जा करके देख सकते हैं। साथ ही साथ प्यारे बच्चों, अभी तक आपने मॉडल पेपर का पीडीएफ प्राप्त नहीं किया है तो मैंने टेलीग्राम ग्रुप में इसका पीडीएफ दे दिया है, आप लोग इसे भी वहां से जा करके प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के प्रश्नों को।
आपका कोई क्वेश्चन हो या डाउट हो या किसी प्रकार का कॉन्सेप्ट हो या बोर्ड परीक्षा, जेईई, नीट, इन सारों सवालों का जवाब आपका अपना filo App देने जा रहा है। बता दें कि 24/7 आपको ये जवाब देगा। बस आपको तीन इजी सिंपल स्टेप फॉलो करना। सबसे पहले आपको नीचे लिंक प्रोवाइड कर दी गई है, बस आपको मोबाइल नंबर या प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। उसके बाद आपको साइन अप करते ही आपको यहाँ पे क्वेश्चन पेपर को अपलोड करना है, यहाँ पे फोटो क्रॉप करके खींच के उसके बाद आपको अपलोड करते ही 60 सेकंड के अंदर ही इंडिया के टॉप फैकल्टी से जोड़ देगा।
आपके क्वेश्चन में आप कहना चाहते हैं कि बल्ब की पावर कितनी है अगर बल्ब जो है वो 220 वोल्टेज पर ऑपरेट हो रहा है, राइट। इस बैटरी का जो वोल्टेज है वो आपको गिवन है 220। तो ये आपको सिंपल रिलेशन हो गया यहाँ पर। अब अगर कोई आपको और डाउट है तो आप बताइए।
थैंक यू सर। तो आज ही filo App डाउनलोड कीजिए, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी गई है और हमारा रेफरल कोड यूज करोगे तो आपको 10% का डिस्काउंट इंस्टेंट देखने।
देखिएगा प्यारे बच्चों, 1 से 19 तक के क्वेश्चन को कवर करने में 30 से 35 मिनट लगेगा। तो वीडियो को अगर आप बोरिंग हो जाते हैं तो दोबारा वीडियो को देखिए, लेकिन वीडियो को छोड़ के मत जाइएगा, क्योंकि यही सब क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में 50 से 60% संभावना है, ठीक ना। तो ये सब क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपका है प्यारे बच्चों, तुजुक ए बाबरी, जो बाबर की आत्मकथा लिखी गई है, ठीक ना, कौन सी भाषा में लिखा गया है? तो यह चगताई तुर्की में लिखा गया है, ठीक ना। देखिए यह बाबर ने अपनी मातृभाषा चगताई तुर्की में लिखा था। क्लियर है यहाँ तक? देखिए दूसरा प्रश्न है आपका, अस्थायी बंदोबस्त के अंतर्गत किसानों से लगान के रूप में वसूली गई धनराशि का कितना भाग जमींदार अपने पास रखता था? यानी कि जो टैक्स जमींदार किसानों से वसूलता था उसका कितना भाग अपने पास रखता था और कितना अंग्रेजों के पास जमा कर देता था। यानी कि देखिए कितना रखता था, अस्थायी बंदोबस्त के अंतर्गत किसानों से लगान के रूप में वसूली गई धनराशि का 1/10 भाग, यानी कि 10 रुपया वो टैक्स वसूला तो उसमें से 1 रुपया वो अपने पास रखता था और 9 रुपया अंग्रेजी सरकार के पास जमा कर देता था। क्लियर है? देखिए उसके बाद तीसरा, एक वर्ड में तो एक वाक्य में आप अपना, अपना आंसर दे सकते हैं प्यारे बच्चों, 2 नंबर आपका कहीं नहीं जाने वाला है। उसके बाद देखिए प्यारे बच्चों, अठारह की क्रांति के समय भारत का गवर्नर कौन था? तो कौन था? लॉर्ड कैनिंग। अठारह के समय भारत का गवर्नर था, कौन था? लॉर्ड कैनिंग था। एक वर्ड में लिखिए, 2 नंबर आपका मिल जाएगा। बहुत ही आसान इस बार का मॉडल पेपर कर दिया गया है, ठीक ना। देखिए ये थोड़ा हाईलाइट नहीं हुआ प्रश्न, प्रश्न देखिए क्या है, चौरी चौरा घटना कब, यहाँ पे कब हुआ था और यह किस राज्य में घटित हुआ था, मतलब किस राज्य में यह घटना घटा था। तो देखिए प्यारे बच्चों, चौरी चौरा कांड 4 फरवरी 1922 को, कब? 4 फरवरी 1922 को ब्रिटिश भारत के तत्कालीन संयुक्त प्रांत, जो वर्तमान में देखिए वर्तमान में कहा, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में, कहा? उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में हुआ था प्यारे बच्चों। क्या हुआ था, जो असहयोग आंदोलन चल रहा था उन्होंने क्या किया था, पुलिस चौकी में मतलब जो भीड़ उग्र हो गई थी वो क्या किए थे, पुलिस चौकी में आग लगा दिया था, उसमें से 10 से 15 पुलिस वालों जिंदा जल गए थे। उसके बाद महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था प्यारे बच्चों। क्लियर है आप यहाँ तक। उसके बाद देखिए 5 नंबर का प्रश्न है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब और कहां हुई थी। देखिए ये प्रश्न आपका भी भी आई है, ये प्रश्न आ सकता है, ये सब सारा प्रश्न, ठीक ना। तो देखिए मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी, 29 जनवरी 1906 को, और कहां पे हुआ था, ढाका में। ढाका बांग्लादेश की वर्तमान में राजधानी है प्यारे बच्चों। पूछा जा सकता है आपसे बांग्लादेश की राजधानी कहाँ है, ढाका में। कहाँ पे हुई थी मुस्लिम लीग की स्थापना, ढाका में हुई थी, और कब हुआ था, 30 जनवरी 1906 को हुआ था। क्लियर यहाँ पर यहाँ तक। देखिए छह नंबर का प्रश्न है, अकबर ने फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा का निर्माण का किस उपलक्ष्य में किया था। देखिए टर्म वन के मॉडल पेपर में क्वेश्चन था कि बुलंद दरवाजा जो है फतेहपुर सीकरी में, इसका निर्माण किसने करवाया था, तो अकबर ने करवाया था। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है क्यों करवाया था, कहाँ क्या विजय हुआ था, विजय जीत कर आया था तब इसका निर्माण करवाया था। तो देखिए गुजरात के विजय के उपलक्ष्य में, गुजरात इन्होंने जीता था प्यारे बच्चों, उसके मतलब उसी की खुशी में इसका निर्माण कराया था। क्लियर है आप लोग यहाँ तक। देखिए भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी, तो 9 अगस्त, कब, 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई थी प्यारे बच्चों। आगे आपका क्वेश्चन भी है, भारत छोड़ो आंदोलन के शुरुआत होने की मुख्य कारण क्या था, इसके बारे में भी आगे बताएंगे आपको, ठीक ना। तो यहाँ पे आपका शॉर्ट का आंसर 2 नंबर का खत्म हो गया। अब देखिए 8 नंबर से हम लोग चलते हैं। 8 नंबर का आपका प्रश्न है प्यारे बच्चों, दीन ये इलाही से आप क्या समझते हैं। देखिए प्यारे बच्चों, दीन ये इलाही पंद्रह ईस्वी में मुगल सम्राट किसके द्वारा, अकबर के द्वारा एक सोच थी जिसमें सभी धर्मों के मूल तत्वों को प्रकाश डाला। इसमें प्रमुख रूपता से हिंदू एवं इस्लाम धर्म थे। इसके अलावा पारसी, जैन एवं ईसाई धर्म के मूल विचारों को भी सम्मिलित किया हुआ था। इसे तो तौहीद ये इलाही के नाम से भी जाना जाता है। मतलब अकबर के द्वारा यह एक सोच था जिसमें से क्या किया जा रहा था, प्रमुख रूप से हिंदू और मूल मूल तत्व किसका डाला गया था, हिंदू और मुस्लिम, इस्लाम धर्म, इस्लाम धर्म ये मुस्लिम धर्म था, ठीक ना, इसी को डाला गया था। इसमें छोटा छोटा थोड़ा थोड़ा पारसी, जैन और ईसाई धर्म के मूल विचारों को भी डाला गया था, ठीक ना, शामिल किया गया था। और इसका दूसरा नाम क्या है, तौहीद ये इलाही के नाम से भी इसे जाना जाता है। एक नंबर दो नंबर में आपका प्रश्न बन सकता है, ठीक ना। तो दीन ये इलाही को किस नाम से और जाना जाता है, तो तौहीद ये इलाही के नाम से जाना जाता है। क्लियर है आप यहाँ तक। उसके बाद देखिए झारखंड से रिलेटेड प्रश्न है और यही प्रश्न आपका बोर्ड में छपने वाला है, ठीक ना, झारखंड से, क्योंकि झारखंड का बोर्ड एग्जाम हम लोग दे रहे हैं। तो देखिए प्रश्न क्या है, संथाल और पहाड़ियों के बीच लड़ाई हल और कुदाल के बीच लड़ाई थी, सिद्ध कीजिए। मतलब ये संथाल और पहाड़ियों के बीच जो लड़ाई चल रही थी वह हल और कुदाल की लड़ाई थी। वह कैसे कह सकते हैं कि हल और कुदाल की लड़ाई थी, मतलब तो यहाँ पे आपको इसको सिद्ध करना है, इसके बारे में लिखना है। देखिए संथाल बंदिशों से ने निचली पहाड़ी, राजमहल की पहाड़ी जो साहिबगंज वर्तमान है प्यारे बच्चों, वहां की बात कर रहे हैं, ठीक ना, पर अपना कब्जा जमा लिया था, इसलिए पहाड़ियों को और राजमहल की पहाड़ियों में और भीतर की ओर पीछे हटना पड़ा। देखिए संथाल यहाँ का मूल निवासी नहीं था, संथाल को अंग्रेजों ने ला करके बसाया था ताकि यहाँ पे जो जनजाति है वो कमजोर पड़ जाए, क्या हो जाए, कमजोर पड़ जाए, ठीक ना। देखिए पहाड़ी लोग अपनी झूम खेती के लिए कुदाल का प्रयोग करते थे, ठीक ना। देखिए यहाँ पे कुदाल का प्रयोग करते थे, इसलिए इसे कुदाल का पहाड़ी जीवन का प्रतीक माना जाता है। कुदाल आपसे पूछा जा सकता है, कुदाल पहाड़ी की संथाल का प्रतीक माना जाता था, और तो यह पहाड़ियों का प्रतीक था, ठीक है ना। कुदाल से यह खेती करते थे, तो हल को नए बंदिशों संथालों की शक्ति का प्रतिनिधित्व माना गया। तो और हल से खेती कौन करते थे, संथाल करते थे। तो यहाँ पे यही लिखा हुआ है, क्लियर है आप यहाँ तक। इसलिए इसे क्या कहा गया, संथाल और पहाड़ियों के बीच, दोनों के बीच लड़ाई हो गया था, समझे ना, दोनों के बीच लड़ाई हो गया था संथाल परगना जो साहिबगंज राजमहल की पढ़ाई में, इस वजह से इसे क्या हल और कुदाल की बीच लड़ाई कहा जाता था, ठीक ना, क्लियर है। अब लॉर्ड डलहौजी वाला आ जाएंगे, ठीक ना, अठारह की क्रांति से पहले, ठीक ना, जो उसकी हड़प नीति थी वो उसके बारे में आपको लिखना है। देखिए लैप्स ऑफ क्या था इंग्लिश में, छोड़िए इंग्लिश के बात बाद में करते हैं। लॉर्ड डलहौजी की राज्य अपहरण नीति क्या थी उसके बारे में आपको यहाँ पे लिखना है। देखिए लॉर्ड डलहौजी 1848 में भारत का गवर्नर जनरल बनकर आया। वह साम्राज्यवादी प्रवृत्ति का था, यानी कि समाजवादी प्रवृत्ति का था प्यारे बच्चों। देखिए लॉर्ड डलहौजी ब्रिटिश साम्राज्य का अधिक से अधिक विस्तार करना चाहता था, यानी कि वो चाहता था कि सारा जितना भी राज्य है वो हमें मिल जाए, ब्रिटिश साम्राज्य में मिल जाए, इसके लिए उन्होंने ही यह नीति लाया था, ठीक ना। कंपनी ने राज्य विस्तार करने के लिए उसमें एक नवीन कूटनीतिक सिद्धांत का निर्माण किया जो गोद निषेध नीति के नाम से जाना जाता था। वह भारत में प्राचीन काल से ही गोद लेने की प्रथा चली आ रही है। जब किसी राजा की पुत्र नहीं होता है तो वह हिंदू परंपरा के अनुसार किसी बालक को उत्तराधिकारी के रूप में गोद ले लेता है था। इस सिद्धांत के अनुसार देखिए, पहले आप लोग यहाँ तक समझ लीजिए। देखिए किसी भी हिंदू का मान के चलते उसका बेटा बेटी नहीं हुआ, उसका संतान नहीं हुआ, उत्तराधिकारी नहीं हुआ, तो क्या करता था, गोद ले लेता था। वो यही डलहौजी ने पकड़ा कि यहाँ गोद ले लेता है, और क्या किया, जो उनके उत्तराधिकारी है, झांसी की रानी में आप लोगों ने देखा होगा, उत्तराधिकारी जो होता है उसे मार देता था किसी तरह से, मतलब डायरेक्ट नहीं मारता था, किसी तरह से सांप कटवा दिया, कोई जहर दे दिया, इस तरह से मार देता था। और क्या करता था, एक कानून ले आया कि कोई भी गोद नहीं लेगा, ठीक ना, गोद लेने वाला को राज्य को मान्यता नहीं मिलेगा, ठीक ना। और उसी कानून से क्या हुआ, कोई कोई गोद नहीं लेगा तो क्या होगा, वहां पे कोई राज नहीं करेगा उस राज्य में, और उस राज्य का कोई उत्तराधिकारी नहीं होगा, और तो क्या होगा, वो राज्य चलेगा क्या, नहीं चलेगा, और वह राज्य को क्या किया इन्होंने मिला लिया। समझ में आ गया होगा यहाँ तक। देखिए कोई अनुसार कोई भी देसी राजा ब्रिटिश सरकार के अनुमति के बिना किसी को गोद नहीं ले सकता है और ना ही गोद लिया हुआ पुत्र उसके राज्य का उत्तराधिकारी बन सकता है था। यह कानून लाया था, किसने लाया था, डलहौजी ने। डलहौजी ने इस नीति का कठोरता के साथ पालन किया और सत्रह, देखिए ये आपसे क्वेश्चन एक नंबर में पूछा जा सकता है कि डलहौजी की हड़प नीति के तहत, डलहौजी के हड़प नीति के तहत कौन से भारतीय राज्य सबसे पहले ब्रिटिश साम्राज्य में मिला था, तो कौन था, सत्रह था, ठीक ना। तो उसके बाद जैतपुर, संबलपुर, नागपुर और बाद में झांसी की रानी, झांसी की रानी हम लोगों ने देखा इसलिए आ गया झांसी, ये अंग्रेजी साम्राज्य में विलय कर लिया गया था। देखिए उनके साम्राज्यवादी नीति के निम्नलिखित आधार था, क्या क्या आधार था, राज्य अपराहीन या गोद निषेध नीति, कुशासन, और देखिए यहाँ पे ये आप लिख भी सकते हैं और नहीं भी लिख सकते हैं, ठीक ना। तो उसके साम्राज्यवादी जो विचारधारा के थे तो उसके क्या क्या नीति था, देखिए पहला हम लोग यहाँ पे सिर्फ अपहरण या गोद निषेध नीति पर ही आपको पढ़ लिखना था। दूसरा क्या था, कुशासन और भ्रष्टाचार के आरोप की नीति, पेशानों और पदों की समाप्ति, यानी पेंशनों, पेंशनों और पदों की समाप्ति। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का एक मुख्य कारण यह भी था, मुख्य कारण नहीं था, छोटा कारण था। देखिए क्या हुआ था आगे आपका अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का वर्णन करना, वहां पे भी आपको इसके बारे में बताएंगे, ठीक ना। तो पेंशनों को समाप्त कर दिया था, इसकी वजह से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में सभी राजा चढ़ बढ़ के हिस्सा लिए था, ठीक ना। देखिए और आगे है युद्ध और आक्रामक नीति, जो नहीं मिलता था उसको जबरदस्ती मिला लेता था, युद्ध से मिला लेता था, यही इसका नीति था प्यारे बच्चों। देखिए आगे अगला प्रश्न है, भारत छोड़ो आंदोलन का कारण बताइए। ये वीवीआई प्रश्न है, आपके बोर्ड एग्जाम में छपने वाले हैं, ठीक ना। बहुत ही इंपॉर्टेंट यह आपका प्रश्न बनता है, इसलिए इसको थोड़ा लंबा में लिखना जरूरी है और अपने से लिख सकते हैं, सिर्फ आप लोग सुनिएगा, नोट नहीं कर, कर रहे हैं आप कॉपी में तो इसे सुनिए। नोट अगर आप साथ ही साथ बना लेते हैं नोट्स प्यारे बच्चों सभी मॉडल पेपर का, तो आप बोर्ड में सत्तर से अस्सी प्रतिशत मार्क्स उठा सकते हैं, ठीक ना। अब नोट्स बनाने से क्या होता है, आध ज्यादा रहता है। देखिए प्रश्न क्या है, भारत छोड़ो आंदोलन का कारण बताइए, ठीक ना। देखिए भारत छोड़ो आंदोलन का निम्नलिखित कारण थे। पहले आप लोग ये, पहले मैंने आपको बता दिया कि भारत छोड़ो आंदोलन 9 अगस्त 1942 को लागू हुआ था। तो इसका कारण क्या था प्यारे बच्चों, क्रिप्स मिशन से निराशा। देखिए क्या निराशा था, भारतीयों के मन में यह बात बैठ गई थी कि क्रिप्स मिशन अंग्रेजों की एक चाल थी जो भारतीयों को धोखे में रखने के लिए चली गई थी। क्रिप्स मिशन की असफलता के कारण उसे वापस बुला लिया गया। क्रिप्स मिशन भी का, से निराशा जो भारतीय थे उसका एक कारण भारत छोड़ो आंदोलन का कारण एक क्रिप्स मिशन भी था, ठीक ना। दूसरा क्या है, बर्मा में भारतीयों पर अत्याचार। देखिए क्या अत्याचार हो रहा था बर्मा में, इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं क्या।
हम्म। वर्मा में भारतीयों के साथ किए गए दुर्व्यवहार से भारतीयों के मन में आंदोलन प्रारंभ करने की तीव्र भावना जागृत हुई थी। देखिए, वहाँ पे जो भारतीय क्या हो रहे थे, देखिए हमारा परंपरा क्या है, आज भी यहाँ के लोग सऊदी अरब दूसरे देश में जाकर के काम करते हैं क्योंकि यहाँ पे रोज़गार नहीं है। तो उस समय भी इसी तरह से था, भारतीय क्या कर रहे थे, सऊदी म्यांमार में, म्यांमार अभी वर्तमान में म्यांमार है, ठीक ना, बर्मा, वही वर्तमान में इसका नाम क्या है, म्यांमार। तो म्यांमार में जाकर के काम करते थे। वहाँ पर ये क्या करते थे, अत्याचार करते थे हमारे सैनिक, हमारे भाइयों के साथ, हमारे भारतीयों के साथ। यह एक कारण था, ठीक, ले जाते थे उठा उठाकर। उसके बाद है ब्रिटिश सरकार की घोषणा। देखिए, ब्रिटिश सरकार ने 27 जुलाई 1942 को ब्रिटिश सरकार ने ये घोषणा कर यह कहा कि कांग्रेस की मांग स्वीकार की गई तो उसे भारत में रहने वाली मुस्लिम तथा अछूत जनता के ऊपर हिंदुओं का अध्याधिपित हो जाएगा। देखिए, कांग्रेस क्या चाहता था कि देश का बंटवारा ना हो। 1940 में पाकिस्तान की बंटवारा उठ गया, तो क्या कहा था, देखिए ब्रिटिश सरकार ने घोषणा क्या किया कि अगर कांग्रेस की बात मान लेते हैं तो हिंदुत्व का यहाँ पे बहुत ही ज्यादा बड़ बाला हो जाएगा, ठीक ना, और इससे क्या होगा, अछूत रहेगा और हिंदुओं का अध्याधिप्त हो जाएगा। इस नीति के कारण भारत छोड़ो आंदोलन आवश्यक हो गया और तेजी से उसको बढ़ाएँ, ठीक ना, हम लोग तेजी से बढ़ाएँ और उन्नीस सौ सैंतालीस में अंग्रेज फुर्र हो गया, कहाँ है अपना देश। चौथा कारण क्या था प्यारे बच्चों, द्वितीय विश्व युद्ध के लक्ष्य में घोषणा। देखिए, जब भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था उसी समय आपका द्वितीय विश्व युद्ध हो रहा था। कब से कब तक, उन्नीस सौ उनचालीस से चौवालीस तक। कब, उनचालीस से चौवालीस तक, इसी समय हो रहा था, ठीक ना, चौवालीस तक हो रहा था। देखिए, ब्रिटिश सरकार भारतीयों का भी द्वितीय विश्व युद्ध पर की लड़ाई में सम्मिलित कर चुकी थी। देखिए क्या हो रहा था, भारत उसका यहाँ पर राज चलता था, तो यहाँ पे उसका राज चलता तो उसमें भारतीय भी भाई पुलिस थी, ठीक ना, तो वह पुलिस को क्या करता था, द्वितीय विश्व युद्ध में यूज करता था अपने फायदा के लिए। हम लोग को कोई मतलब नहीं था द्वितीय विश्व युद्ध से, वो ब्रिटिश की तरफ से लड़ा लेता था जबरदस्ती और हमारे सैनिक मारे जाते थे। तो यही द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीय सैनिकों को शामिल करना एक मुख्य कारण ये भी था। देखिए यहाँ पे लिखा गया है, ब्रिटिश सरकार भारतीय द्वितीय विश्व युद्ध की युद्ध में लड़ाई में सम्मिलित कर चुकी थी, परंतु अपना लक्ष्य स्पष्ट घोषित नहीं कर रही थी। यदि स्वतंत्रता और समानता के लिए युद्ध हो रहा है तो भारतीयों को भी स्वतंत्रता और आत्मनिर्भर का अधिकार क्यों नहीं दिया जाता है। देखिए उस समय द्वितीय विश्व युद्ध का क्या कारण था, स्वतंत्रता का कारण था। एक तरह से स्वतंत्र, सभी दुनिया स्वतंत्र होना चाहती थी, ठीक ना, एक कारण ये भी था। तो इस, इसी में सबको झोंका जा रहा था भारतीयों को भी, लेकिन भारत को आजाद नहीं किया जा रहा था। इस वजह से भारत द्वितीय विश्व, सॉरी, भारत छोड़ो आंदोलन काफी तेजी से हुआ। क्लियर है आप यहाँ तक? देखिए उसके बाद है आर्थिक दर्शता। अंग्रेजी सरकार की नीतियों से भारत की आर्थिक स्थिति अत्यंत खराब हो गई थी और दिनों दिन स्थिति बदतर हो हो रही, होती जा रही थी। यानी कि ऐसी नीति थी अंग्रेजी सरकार की कि भारतीय और गरीब होते जा रहे थे और यह दिनों दिन यह गरीबी बढ़ती जा रही थी। इस वजह से यह कारण ये भी भारत छोड़ो आंदोलन का था। देखिए छठा कारण क्या है, जापानी आक्रमण। देखिए क्या हो रहा था, म्यांमार तक जापानी जो द्वितीय विश्व युद्ध में था ना, वो जापान क्या कर रहा था, पूरी दुनिया पर जीतने के लिए निकला था, इस वजह से उस पर अमेरिका ने परमाणु बम पटका दो बार और जापान तबाह हो गया। तो जापान ने जीतते जीतते म्यांमार तक पहुंच गया था, म्यांमार तक वो पहुंच गया था और वह भारत पर भी हमला कर सकता था। इसका कारण यह भी था कि जापानी आक्रमण का भय था। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापानी सेना रंगून तक पहुंच चुकी थी, रंगून तक पहुंच चुकी थी। लगता था कि वे भारत पर भी आक्रमण करेगी। भारतीयों के मन में यह बात आई थी कि अंग्रेजी जापानी सेना का सामना नहीं कर पाएगी और भारत पर भी फिर से जापानी कब्जा कर लेगा। पहले तो हम लोग 300 साल से अंग्रेजों का गुलाम था ही था, अब जापानी भी कब्जा कर सकता था। इस वजह से भारत छोड़ो आंदोलन का एक कारण यह भी था, ठीक ना। ये रंगून कहाँ पे है? म्यांमार में। क्लियर है? यही सब कारण था प्यारे बच्चों, ठीक ना। देखिए यही सब मुख्य कारण भारत छोड़ो आंदोलन का था। अब बारह नंबर का आपका प्रश्न क्या है, भारतीय संविधान के अनुसार धर्मनिरपेक्षता क्या है? देखिए यहाँ पे भारतीय संविधान के अनुसार धर्मनिरपेक्षता क्या है प्यारे बच्चों, यहाँ पे टाइपिंग गलत हो गया थोड़ा, यहाँ पे इसको यहाँ ले आइए, ठीक ना। तो देखिए धर्मनिरपेक्षता शाब्दिक रूप से धर्मनिरपेक्षता का अर्थ समानता की भावना है, यानी कि हम सभी धर्म हमारे लिए समान है। इस प्रकार धर्मनिरपेक्षता का तात्पर्य सभी धर्मों के प्रति समानता की भावना से है। धर्मनिरपेक्षता का अर्थ केवल यह होता है कि राज्य द्वारा किसी विशेष धर्म को संरक्षण नहीं दिया जाता है। देश के सभी नागरिक अपनी इच्छा से किसी की किसी भी धर्म को मानने और उसके विश्वासों के अनुसार व्यवहार करने के लिए स्वतंत्र होते हैं। डॉक्टर आर एन सक्सेना के अनुसार, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है सक्सेना क्या कहें धर्मनिरपेक्षता पर। धर्मनिरपेक्षता वह नीति है जो धार्मिक विश्वास, विश्वासों के अनुसार व्यवहार करने के लिए स्वतंत्र होते हैं। डॉक्टर आर एन सक्सेना के अनुसार, वही यहाँ पे थोड़ा डबल हो गया, ठीक ना, होती है। यह सभी नागरिकों को, यहाँ पे थोड़ा इसको यहाँ से यहाँ तक नहीं होगा, ठीक ना, थोड़ा डबल टैपिंग हो गया है। यह सभी नागरिकों को उनकी समानता और भाईचारे पर आधारित होती है। यह सभी नागरिकों को उनकी जाति, धर्म, लिंग और विश्वासों के ऊपर विचार के लिए भी अपने धर्म की समान आचरण करने पर स्वतंत्रता देता है। यही धर्मनिरपेक्षता का मतलब हो जाता है प्यारे बच्चों। यहाँ तक आप लोग क्लियर है प्यारे बच्चों। तेरह नंबर का देखिए प्रश्न क्या है, मुगल मनसबदारी व्यवस्था से आप क्या समझते हैं? तो मनसबदारी व्यवस्था के बारे में आपको लिखना है। तो मुगल साम्राज्य जहां से जहां तक चल रहा था, जिसमें मुख्य मुख्य पॉइंट क्या है उसको लिखना है। बहुत यहाँ पे लिखा हुआ है, लिख दिए बहुत, समझे ना। आपको थोड़ा शॉर्ट में मैं बता देता हूँ, आप लोग चलते रहिएगा, ठीक, मतलब चलते नहीं, ये आपको अपने से लिख लीजिएगा, तो स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिएगा, ठीक ना। देखिए मनसब का सीधा मतलब होता है कि मुगल प्रशासन की ओर से कोई ओहदा देना और जिसे उस पद पर तैनात किया जाता है उसे मनसबदार कहा जाता है। इसके तीन स्तर होते हैं। पहला उमरा, जो सबसे छोटा होता है, मनसबदार को कहा जाता है। देखिए उसके बाद आता है फिर अमीर ये उम्दा, ये ये मध्यम स्तर का होता है। उसके बाद क्या आता है सबसे बड़ा अमीर ये आजम। अब सवाल यह है कि इन स्तरों का निर्धारण कैसे होता है। दरअसल मनसबदारी व्यवस्था में दो महत्वपूर्ण शब्दों का उपयोग किया जाता है। पहला है जात और दूसरा है सवार। जात का मतलब होता है था किसी व्यक्ति को सौंपा गया व्यक्तिगत पद और, और दूसरा दूसरा था सवार, यानी कि इसका मनसबदार को कितने घुड़सवार मिलेंगे, घुड़सवारों की संख्या तय करनी थी कि दरबार में कितना ओहदा होता था। इसी से तय होता था कि उसका दरबार में कितना ओहदा होगा। क्लियर है प्यारे बच्चों? यही आपका था मुगल मनसबदारी व्यवस्था का से मतलब, ठीक ना, इसी इसका अर्थ था प्यारे बच्चों। तो इतना लिखिएगा, तीन नंबर आपको मिल जाएगा। उसके बाद देखिए अठारह की क्रांति से संबंधित तीन प्रमुख केंद्रों तथा वहां के नेतृत्वकर्ता का नाम लिखना है। इस तरह से डायरेक्ट लिख सकते हैं आप, दिल्ली से बहादुर शाह ज़फ़र, झांसी से रानी लक्ष्मीबाई, ठीक ना, कानपुर से तात्या टोपे, इस तरह से आप लिख सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको तीन नंबर देगा, कंपटीशन का एग्जाम नहीं है तो थोड़ा बना के लिखना पड़ेगा। देखिए अठारह सौ के विद्रोह का नेतृत्व दिल्ली के सम्राट बहादुर शाह जफर कर रहे थे, परंतु यह नेतृत्व औपचारिक रूप से नाम मात्र था। विद्रोह का वास्तविक नेतृत्व जनरल बख्श खान के हाथों में था, जो बरेली से सैन्य विद्रोह की अगुवा कर रहे थे। बख्श बरेली से कौन नेतृत्व कर रहा था? बख्श खान। और बिहार से कुंवर सिंह ने। ये सारा कुछ आपको याद रखना है, ठीक ना। एक नंबर में भी, दो नंबर में भी आ सकता है। देखिए बाद में अपने सैन्य साथियों के साथ दिल्ली पहुंचे। बख्श खान ने नेतृत्व वाले दल ने दस सदस्य थे। कितना? छह, जिसमें से सेना के छह और छह चार नागरिक विभाग से थे। यह दल या न्यायालय सम्राट के नाम से सार्वजनिक मुद्दों की सुनवाई करता था। देखिए अब आपको पॉइंट बना के लिखना है। पहला पॉइंट क्या है, ठीक ना, ये आपकी थी शॉर्ट में जानकारी। अब पॉइंट में लिखेंगे तीन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में तीन जगह से देखिए तीन केंद्र कहाँ कहाँ था, प्रमुख केंद्र और उसके उसके नेतृत्वकर्ता के बारे में लिखेंगे। देखिए पहला क्या था, कानपुर। कानपुर से कौन था, तात्या टोपे। देखिए अंतिम पेशवा बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र नाना साहब सभी पसंद थे, सभी की पसंद थे। उन्हें कंपनी की उपाधि एवं महल दोनों से वंचित कर दिया था तथा पूना से निष्कासित कर कानपुर में रहने का बाध्य कर दिया था। 27 जून अठारह सौ सत्तावन को सर ह्यू व्हीलर ने कानपुर में आत्मसमर्पण कर दिया। देखिए ये देखिए कानपुर से ये क्यों नेतृत्व करते थे, उनका पेंशन भी नहीं बंद कर दिया गया था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में, यहाँ पे नाना साहब का। और इसे जिसका जो महल था और इस जो इसका उपाधि दिया गया था, ठीक ना, इसे भी इससे भी इसको बेदखल कर दिया गया था, इस वजह से इन्होंने व्यतीत किया था। देखिए किंतु अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह में इन सभी नेतृत्वकर्ता में सर्वमुख नाम झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का था, जिसे झांसी में सैनिकों को ऐतिहासिक नेतृत्व का प्रदान किया। झांसी के शासक राज गंगाधर राव की मृत्यु के पश्चात लॉर्ड डलहौजी ने, देखिए यहाँ पे थोड़ा नेतृत्व के प्रदान किया। देखिए रानी लक्ष्मीबाई ने झांसी के सैनिकों को ऐतिहासिक नेतृत्व प्रदान किया। झांसी के शासक राज गंग राजा गंगाधर राव की मृत्यु के पश्चात डलहौजी ने राजा दत्तक पुत्र की पुत्र को झांसी का राजा मानने से इनकार कर दिया। प्यारे बच्चों देखिए क्या हुआ, वहां से झांसी की रानी तो संभाल रहे थे कुछ दिन, उसके बाद क्या हुआ, उन्होंने एक पुत्र को गोद लिया था, किस, उसका नाम क्या था, राजा दत्तक पुत्र। देखिए राजा दत्तक पुत्र, ठीक ना, लेकिन इसे अंग्रेजों ने डलहौजी ने मानने से इनकार दिया तथा व्यक्तिगत सिद्धांत के आधार पर जो हड़प नीति था उसका, उस सिद्धांत के आधार पर झांसी को कंपनी के साम्राज्य में मिला मिला लिया। क्या क्या मिला लिया इसी के इसी के अनुसार इसी की वजह से झांसी की रानी ने अठारह में विद्रोह में साथ दिया था और सब मिलकर अठारह में विद्रोह किया था प्यारे बच्चों। यहाँ तक क्लियर है। तदुपरांत गंगाधर राव की विधवा महारानी लक्ष्मीबाई ने मैं झांसी की झांसी नहीं दूंगा का नारा बुलंद करते हुए विद्रोह की मोर्चा संभाल लिया, ठीक ना, यही था कारण। देखिए उसके बाद क्या है, फैजाबाद से, फैजाबाद से कौन था, मौलवी अहमदुल्ला था। अठारह सौ क्रांति में विद्रोह के एक नाम प्रमुख नेतृत्व करता थे। वे मूलतः मद्रास के निवासी थे, बाद में वे फैजाबाद आ, आ गए थे तथा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के अंतर्गत जब अवध में विद्रोह हुआ तब मौलवी अहमदुल्ला ने विद्रोहियों के एक समक्ष नेतृत्व का प्रदान किया था। क्लियर है, तीन ठो पॉइंट मैंने इंपॉर्टेंट आपको बता दिया, यह तीन नंबर का था इसलिए आपको इतना ही लिखना है, ज्यादा आपको नहीं लिखना है। क्लियर है आपने यहाँ तक। देखिए उसके बाद पंद्रह नंबर का प्रश्न है प्यारे बच्चों, मुगल काल में अभिजात वर्ग की विशेषताओं का वर्णन करना है और ये पांच नंबर का है, आपको पांच पॉइंट इसमें लिखना है तभी आपको पांच नंबर मिलेगा, ठीक है। देखिएगा प्यारे बच्चों, यहाँ पे हम लोग पहला पॉइंट लिखते हैं। देखिए अभिजात वर्ग से, देखिए मुगल अभिजात वर्ग से की चित्र चित्रात्मक विशेषता एवं सम्राट के साथ संबंध, ठीक ना। मुगल राज्य में ये आपका पहला पॉइंट है, इसको एक्सप्लेन यहाँ पे किए हैं, ठीक ना। देखिए मुगल राज्य का महत्वपूर्ण स्तंभ इसके अधिकारियों का दल था, जिसे इतिहासकार सामूहिक रूप से अभिजात वर्ग कहते थे। अभिजात वर्ग में भर्ती विभिन्न नृजातीय तथा धार्मिक समूहों से होता था। मुगलों के आधिकारिक वर्ग के को गुलदस्ते के रूप में वर्णित किया जाता था, जो वफादारी से बादशाह के साथ जुड़े रहते थे। सम्राट के निर्माण में आरंभिक चरण से ही तारुणी और ईरानी अभिजात अकबर की शाही सेवा में उपस्थित थे। इनमें से कुछ हुमायूं के साथ भारत चले आए थे, कुछ अन्य बाद में मुगल दरबार में आए थे। प्यारे बच्चों थोड़ा आज फंस रहे हैं, कारण क्या है, थोड़ा सुबह से ही भूख रहे हैं, ठीक है ना, ऑफलाइन ट्यूशन हो जाता है, इस वजह से सोच रहे हैं आज थोड़ा भूख रहे हैं। देखिए इनमें से कुछ हुमायूं के साथ आए थे, यहाँ तक हो गया प्यारे बच्चों। देखिए इसका मतलब ये हुआ अधिकारियों का दल था प्यारे बच्चों, इतिहासकार इसे अभिजात अभिजात वर्ग मानते हैं, ठीक ना। ये प्रमुख पॉइंट था जो ये बहुत ही आप वफादार था, ठीक ना, बादशाह के साथ जुड़े रहते थे, यही यहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए दूसरा पॉइंट है, राजपूतों एवं भारतीय मुसलमानों का प्रवेश 1560 से आगे भारतीय मूल के दो शासकीय भारतीय मूल के दो समूहों राजपूतों व दो शासक कौन से थे, भारतीय मूल के दो समूहों राजपूत व भारतीय मुसलमानों की शाही सेवा में प्रवेश किया। इसमें इनमें नियुक्त होने वाले प्रथम व्यक्ति एक राजपूतानी राजपूत राजपूती मुखिया अंबेर का राजा था, जिसकी पुत्री अकबर का विवाह हुआ था। देखिए किससे हुआ था, जोधा से अकबर का विवाह हुआ था। शिक्षा एवं लेख शास्त्र की ओर से झुकाव वाले हिजादियों के सदस्यों में भी पुनरुद्ध था प्यारे बच्चों, यही था। उसके बाद तीसरा पॉइंट यहाँ पे देखिए क्या लिखा गया है, जहांगीर के काल में के दौरान ईरानियों को उच्च पद हासिल हुए। देखिए, जहांगीर के राजनीतिक रूप से, रूप से प्रभावशाली रानी नूरजहां ईरानी था। क्या था? नूरजहां जो कहाँ की थी? ईरानी था। औरंगजेब ने राजपूतों को उच्च पद पर नियुक्त किया था। ये आपका पॉइंट था। देखिए उसके बाद है मन मनसबदारी प्रथा और अभिजात वर्ग। ये चौथा पॉइंट क्या है? मनसबदारी प्रथा और अभिजात वर्ग। देखिए, सभी सरकारी अधिकारियों के दर्जे और पदों पे दो तरह की संख्या विषयक ओहदे थे। जात शाही पदमानुकरण में अधिकारी के पद और वेतन सूचक था। सवार यह सूचित करता था कि, कि उसमें सेवा में कितने घुड़सवार रखना है, अपेक्षित था। ये पहले भी आपको मैंने आगे वाले क्वेश्चन में बता चुका हूँ, ठीक ना। सत्रहवीं शताब्दी में एक हजार या उससे ऊपर जात वाले मनसबदार अभिजात वर्ग कहलाते थे। कौन कहलाते थे? जिसके पास एक हजार से अधिक या उससे अधिक एक घुड़सवार मनसबदार अभिजात होते थे, वह अभिजात कहलाते थे। क्लियर है? पांचवा पॉइंट है प्यारे बच्चों, अभिजात वर्ग के विभिन्न कार्य क्या थे। देखिए अभिजात वर्ग के क्या कार्य थे। सैन्य अभियानों में ये अभिजात अपनी सेनाओं के साथ भाग लेते थे तथा प्रांतों में वे साम्राज्य के अधिकारियों के रूप में भी कार्य करते थे। अभी मैंने आपको पहले बताया, जो अभिजात थे वह अधिकारी थे। इसके जैसे कर्नल उर्नल समझ रहे हो ना, उसके अंडर कितना सात सौ से आठ सौ सेना होता है भारतीय सेना में कर्नल, उसी तरह से इसके पास हजार सेना दो हजार सेना होते थे और यह जब राजा इसे बुलाते थे तो यह युद्ध में भाग लेते थे। प्रत्येक सैन्य कमांडर घुड़सवारों की को भर्ती करता था, उन्हें हथियारों आदि से लेस करता था और उन्हें प्रशिक्षित कर देता था। घुड़सवारी फौज मुगल का अपरिहार्य अंग थी, ठीक ना, जो कि शाही निशान के दागे गए घोड़ों का प्रयोग करती थी। मतलब जो घोड़ा में शाही निशान दिया जाता था उसी का प्रयोग करता था। देखिए यहाँ पे मुगल का अपरिहार्य अंग ये था, ठीक ना। क्लियर आप यहाँ तक। उसके बाद आप सोलह नंबर का प्रश्न है, पाँच पॉइंट अगर आप लिखते हैं तो प्यारे बच्चों पर क्या होगा जानते हो, जो कॉपी जाँच करेगा वो पाँच नंबर आपको देने में हिचकिचाएगा नहीं। अगर चार तीन पॉइंट लिखते हैं तो उसको तीन पॉइंट लिखते हैं तो चार नंबर देगा, थोड़ा बड़ा लिखिएगा तो चार नंबर साढ़े चार नंबर आपको मिल जाएगा। तो तीन चार पॉइंट भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक ना। देखिए पहाड़ियों लोगों की आजीविका संथालों की आजीविका से किस प्रकार भिन्न था, जो झारखंड का है, ये प्रश्न आपका भी आई, ठीक ना, तो आप लोग इसे देख लीजिएगा। देखिए यहाँ पे पहाड़ियों लोगों की आजीविका संथालों की आजीविका से निम्न प्रकार से भिन्न था। तो यहाँ पे पहले हम लोग पहाड़ी लोगों की आजीविका को देख लेते हैं, उसके बाद संथालों की आजीविका को देखेंगे। देखिएगा प्यारे बच्चों, पहाड़ी लोगों की आजीविका देखिए, पहला क्या था, पहाड़ी लोगों की पास ऊंचाई पर स्थित सूबे वाला भूभाग था, जैसे कि राजमहल की पहाड़ी, ठीक ना। दूसरा, वे कुछ समय बाद अस्थायी कृषि क्षेत्र से हटकर झूम कृषि क्षेत्र पर अपनी आजीविका के लिए केंद्रित था। जंगल और चारगाह पहाड़ियों की अर्थव्यवस्था के अटूट हिस्से थे। पहाड़ियों पहाड़ियां लोग अपनी झूम खेती के लिए कुदाल का प्रयोग करते थे। और कुदाल, कुदाल समझ रहे हो ना, कुदाल जो यहाँ पे इस तरह से कुदाल रहता है और यहाँ पे बेट लगा रहता है, ठीक ना, इसे कुदाल कहा जाता है। और संथाल लोग हल का प्रयोग करते थे, पहले भी आपको मैंने बताया। देखिए पहाड़ी लोग कंपनी के अधिकारियों के प्रति आशंकित रहते थे और उससे बातचीत करने के लिए आसानी से तैयार नहीं होते थे। देखिए पहाड़िया विद्रोह हुआ था, कब हुआ था? 1771 से। आपने झारखंड का अगर आप पढ़िएगा प्यारे बच्चों तो पहाड़िया विद्रोह 1771 से 81 के बीच हुआ था, जिसमें महेशपुर की रानी ने इसका अंतिम दौर का नेतृत्व किया था, ठीक ना, रानी महेश्वरी ने। तो यहाँ पे वो आपको नहीं लिखना है क्योंकि ये एनसीईआरटी से आपका जो दिया हुआ है वही यहाँ पे आपको लिखना है। देखिए प्यारे बच्चों, पहाड़ी लोग जंगल के उपज से अपनी गुजर बसर करते थे और प्रायः झूम खेती क्या करते थे। वे जंगल के छोटे से हिस्से में झाड़ियों में काटकर अपने घास फूस को जलाकर अपनी जमीन साफ करते थे और उसमें क्या करते थे, खेती करते थे प्यारे बच्चों। तो पांच पांच पॉइंट भी लिखिएगा तो आपका हो जाएगा। मैं यहाँ पे सात पॉइंट आपको बता रहा हूँ। देखिए पहाड़ी लोग अपनी कुदाल से जमीन को थोड़ा खुरच लेते थे, कुछ वर्षों तक वहां जमीन साफ पर खेती करते थे, फिर उसे वर्षों के लिए छोड़कर नए इलाका में चले जाए जाते थे। इसे ही झूम कृषि कहा जाता था प्यारे बच्चों, ठीक ना। देखिए सातवां पॉइंट आपका है, पहाड़ी लोग पूरे प्रदेश को अपनी निजी भूमि मानते थे और ये भूमि उनकी पहचान और जीवन का आधार था। वह बाहरी लोगों के प्रवेश का विरोध करते थे। उनके मुखिया लोग एकता बनाए रखते थे, आपसी लड़ाई झगड़े से निपटा देते थे। देखिए ये संथाल लोग जो था ना, उसे अंग्रेजों ने लाके बसाया था ताकि वो लोग झगड़ा करे। मान के चलिए आपके घर के पास दो अनजान लाके बसा देंगे तो उससे रोज झगड़ा होगा, उससे पहचान नहीं होगी, जान नहीं होगा। तो यहाँ पे पहाड़ियों को परेशान करने के लिए वो उत्तर प्रदेश, बिहार से ला करके संथालियों को यहाँ पे साहिबगंज में बसाया था प्यारे बच्चों, राजमहल की पहाड़ियों में, ठीक ना। और देखिए अब देखते हैं हम लोग संथालों की आजीविका, ठीक। राजमहल की पहाड़ियों में संथाल लोग जम गए, यानी कि बस गए, ठीक ना। संथाल लोग आसपास के जंगलों का सफाया करते हुए इमारती लकड़ियों का काटते थे, जमीन जोतते हुए उसमें चावल तथा कपास की खेती करते थे। संथाल लोग निचली पहाड़ी पर अपना कब्जा जमा लिया था। संथाल लोग खेती के हल का प्रयोग करते थे और वो लोग क्या करते थे, कुदार का प्रयोग करते थे। दोनों के बीच लड़ाई हुआ तो कहा जाता है कि इन लोग की लड़ाई कुदार और हल की थी। सिद्ध मैंने पहले कर चुका हूँ, देखिए क्वेश्चन था, ठीक ना। और इनका चिन्ह भी हल था और पहाड़ी लोगों का चिन्ह क्या था, कुदाल था। हल, हल जो जोतते हैं प्यारे बच्चों इस तरह से रहता है, यहाँ पे इस तरह से बेल लगा हुआ रहता है, यहाँ पे पकड़ के इसे जोता जाता है, ठीक ना। चौथा इसमें पॉइंट क्या है, संथालों ने परिश्रम करके आंतरिक भूमि में गहरी जुताई करने के बाद कृषि योग्य भूमि को शानदार बना दिया। पहाड़ियों के लोग जब भी निचले इलाकों में घुसने की हिम्मत हिम्मत कतरे करते थे, यहाँ पे करते होगा, करते थे तो उन्हें भगा देते थे। कौन? संथाली भगा देते थे। इस प्रकार से संथाली, संथाल और पहाड़ियों में लड़ाई होती रहा प्यारे बच्चों। देखिए, संथालों ने अपने पहले राजमहल की पहाड़ियों पर बसने वाले पहाड़ी लोगों को चट्टानी और अधिक बंजर भीतरी शुष्क भागों में सीमित कर दिया था। मतलब वहां पे पहाड़ियों का थोड़ा ज्यादा दबदबा चलने लगा, संथालियों का दबदबा चलने लगा था और वही बस के आए थे। संथालों के पास पहाड़ी लोगों के मुकाबले अधिक उपजाऊ भूमि होती थी, जिसके कारण पहाड़ी लोग खेती के अपने तरीकों से आगे सफलतापूर्वक नहीं चला सके। यही था जिससे देखिए सातवां पॉइंट है, जिस भूमि पर संथालों ने अधिकार कर लिया वे अस्थायी खेती करने वाले, अपनी स्वायत्तता स्वयं स्थापित करने वाले आदिवासियों के रोल में उभरते चले गए। प्यारे बच्चों, ये था दोनों की जीवनी के यानी आजीविका पर डिफरेंस, ठीक ना। अब सत्रह नंबर का प्रश्न देखिए, बहुत ही लंबा प्रश्न है सत्रह नंबर का प्रश्न, इसका आंसर लंबा होने वाला है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के परिणाम आपको बताना है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के, के बाद क्या क्या हुआ, परिवर्तन भारत में देखने को मिला। अठारह सौ सत्तावन के महान विद्रोह का महत्व और परिणाम, यह कहा जाता है कि अठारह सौ सत्तावन का महान विद्रोह विफल रहा था। हमें आज़ादी तो नहीं मिली थी, लेकिन यह फलहीन नहीं था, यानी कि इससे कोई प्रभाव नहीं पड़ा था, ऐसा भी नहीं था। उसके बाद अंग्रेजों ने बहुत ज़्यादा चेंज किया था, ठीक ना। अठारह सौ अंठावन के अधिनियम से क्या किया अंग्रेजों ने, इस क्रांति के बाद जो यहाँ पे जो कंपनी का एक वायसरा के पास, वहाँ यहाँ पे जनरल के पास था, उसे फिर से वायसरा बना दिया गया और वहाँ अपना वो वहाँ के जो राजा थे, रानी थी, उन्होंने अपने हाथ में यहाँ की शासन व्यवस्था को ले लिया था। प्यारे बच्चों देखिए यहाँ पे वही पॉइंट मैंने लिखा हुआ है, संयुक्त प्रयास। इस विद्रोह से हमें अधिकार रखने के लिए भारत के संघर्ष के एक तस्वीर ले सकते हैं। इससे पहले कई विद्रोह हुए थे, लेकिन उन विद्रोह में भारतीय नस्ल की कोई भावना नहीं थी। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी, यहाँ पे ईस्वी एडी इंग्लिश में थी ना, का विद्रोह लोगों ने विभिन्न वर्गों में एकत्रित होकर प्रयास किया था। देखिए हिंदू मुस्लिम सब इसमें मिल गए थे प्यारे बच्चों, ठीक ना। देखिए दूसरा, इसमें दूसरा पॉइंट है प्यारे बच्चों, किसान वर्ग की जागृति। इस किसान इस विद्रोह में शामिल हो गए जो अंग्रेजों के हाथ से बाहर था, जो अंग्रेजों के हाथ से बाहर था, ठीक ना, यहाँ पे हाथ से बाहर था, इसको काट दीजिए, यह अधिवित था, ठीक। उसके बाद तीसरा पॉइंट यहाँ पे देखिए, राष्ट्रीय अनुभव का विकास। क्या हुआ इससे? राष्ट्रीय अनुभव का विकास हुआ अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के बाद। डॉक्टर एम एम परिनिकर ने लिखा है कि लिखा है कि हालांकि सिपाही सीमाएं और कमजोर कमजोरियां थी, अगर हम इसकी सफलता का आधार पर किसी भी ऐतिहासिक घटना पर विचार नहीं करते हैं तो अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह कभी त्रासदी नहीं था। ये एक महान उद्देश्य की विफलता के बावजूद भी यह भारत के स्वतंत्रता संग्राम में प्रेरणा का स्रोत था। क्लियर यहाँ तक। उसके बाद है कंपनी के नियम का अंत, देखिए कंपनी का नियम था उसका अंत हो गया। इस महान विद्रोह में राजनीतिक परिणाम भारत में कंपनी के शासन का अंत हो गया। ब्रिटिश संसद में पेश किए गए एक नए कर से ब्रिटिश सरकार ने भारतीय शासन करने का आरोप लगाया, भारत पर शासन करने का आरोप लगाया। तब से ब्रिटिश राज्य के प्रतिनिधित्व के रूप में एक वायसराय यहाँ पे दिया गया। पहले क्या था, गवर्नर था कंपनी, लेकिन यहाँ पे फिर से उसे क्या किया, वहाँ के राजा ने, इस रानियों ने यह शासन व्यवस्था को अपने हाथ में ले लिया और एक वायसराय को यहाँ पे नियुक्त कर दिया। पांचवा पॉइंट देखिए, रानी ने क्या घोषणा किया अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद। रानी ने घोषणा किया कि अठारह सौ सत्तावन में कई वादों को बरकरार रखा। सरकार की सेवा कास्ट, धर्म और केवल योग्यता के आधार पर वादा किया गया कि भग, भगवान डलहौजी, यहाँ पे लॉर्ड डलहौजी होगा तो भगवान उसे हिंदी में करके लिख दिया गया है, तो लॉर्ड डलहौजी के विलंब की सिद्धांत, मतलब यहाँ पे विलंब का सिद्धांत नहीं, हड़प के सिद्धांत, ठीक ना, को रद्द कर दिया गया। जो उसकी सिद्धांत थी हड़प के सिद्धांत की जो मिला लिया गया था, जिस तरह से झांसी की रानी कि उसका संतान नहीं था, उन्होंने गोद लिया था, वो गोद लेने के बाद क्या किए थे, जो ये कानून बना के लाए थे हड़प की कानून, कि जिसका जो जिसका बाल बुतरू नहीं होगा, एक तरह से आप समझ सकते हैं जिसका उत्तराधिकारी जिस राज्य का नहीं होगा प्यारे बच्चों, वह उसे मिला लिया जाएगा। तो यह नीति को रद्द कर दिया गया, ठीक ना। सेना पुरुषों की नई भर्ती की नीति का यह देखने की के लिए घोषणा की गई कि वे किसी भी विद्रोह को व्यवस्थित नहीं कर सके, ठीक ना। सरकार के महत्वपूर्ण पदों में कोई देसी देसी लोग यानी कि भारतीयों को कोई मौका नहीं दिया गया था। देखिए इसका कारण यह भी था कि जो वहां पे पद था, जो अंग्रेजी पद था प्यारे बच्चों, जैसे कि आपका डीसी उसी हो गया, उसमें भारतीयों को नहीं दिया गया था, स्थान नहीं दिया गया था, आरक्षण नहीं दिया गया था, तो फिर से एक तरह से आरक्षण ही था, ठीक ना। तो इसे वहां से अठारह सौ अंठावन के बाद इसमें आरक्षण देने लगा, भारतीय लोग भी वहां से अब डीसी एसपी बन सकते थे और उच्च पदों पर जा सकते थे। क्लियर है यहाँ तक? अब 18 नंबर का प्रश्न है, नमक सत्याग्रह के पृष्ठभूमि एवं उद्देश्यों का वर्णन करना। देखिए प्यारे बच्चों, पृष्ठभूमि, इसके पहले हम लोग पृष्ठभूमि को देख लेते हैं। दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस के अंत में आयोजित कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में दो महत्वपूर्ण निर्णय लेते हुए वे जहां जवाहरलाल नेहरू ने कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया, तो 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 नहीं जो जो कि युवा पीढ़ी के नेतृत्व सौंपने का प्रतीक था, वहीं पूर्ण स्वराज अथवा पूर्ण स्वतंत्रता के उद्घोषणा भी की गई। यानी कि वहां पे पूर्ण पूर्ण स्वतंत्रता यानी कि पूर्ण स्वराज की घोषणा की गई थी। कब? 1930 में प्यारे बच्चों। उन्नीस सौ उनतीस के अधिवेशन लाहौर अधिवेशन में हुआ था, लेकिन यह इकतीस, तीस से इकतीस दिसंबर के बीच यह अधिवेशन हुआ था और वहीं पे निर्णय लिया गया था कि हम लोग 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस मनाएंगे। इस वजह से छब्बीस जनवरी को हम लोग गणतंत्र दिवस एक तरह से मनाते हैं प्यारे बच्चों, 26 जनवरी को ही मनाते हैं, ठीक ना। देखिए यहाँ पे 26 जनवरी 1930 को विभिन्न स्थानों पर राष्ट्रीय ध्वज फहराकर देशभक्ति गीत गाकर स्वतंत्रता दिवस मनाया गया।
स्वतंत्रता दिवस मनाए जाने के तुरंत बाद महात्मा गांधी ने घोषणा की कि वे ब्रिटिश भारत के सर्वाधिक घृणित कानूनों में से एक, जिसमें, जिसने नमक के उत्पन्न, उत्पादन और विक्रय पर राज्य की एकाधिकार दिया है, को तोड़ने के लिए एक यात्रा का नेतृत्व करेंगे। यानी कि उस नमक कानून को तोड़ने के लिए एक यात्रा का नेतृत्व करेंगे। 31 जनवरी 1930 को महात्मा गांधी ने वायसराय इरविन को एक पत्र लिखा जिसमें ग्यारह मांगों का उल्लेख किया गया था। इस मांगों में सबसे महत्वपूर्ण था नमक मांग नमक पर लगने वाले कर को समाप्त किया गया, लेकिन यह सफल नहीं हुआ। यह पत्र में उन्होंने ध्यान नहीं दिया। इसी के बाद नमक सत्याग्रह यानी कि नमक जो कानून तोड़ा गया था प्यारे बच्चों। देखिए अब इसका उद्देश्य हम लोग देखते हैं क्या था। इसका मुख्य उद्देश्य अंग्रेजों द्वारा लागू नमक कानून के विरुद्ध में सविनय कानून को, को भंग करना था। दरअसल अंग्रेजी शासन के में विरुद्ध सविनय कानून को भंग करना था। दरअसल अंग्रेजी शासन में भारतीयों को नमक बनाने का अधिकार नहीं था, उन्हें इंग्लैंड से आने वाला नमक का ही इस्तेमाल करना पड़ता था। इतना ही नहीं, अंग्रेजों ने इस नमक पर कई गुना कर भी लगा दिया था। लेकिन नमक जीवन के लिए के लिए आवश्यक वस्तु है, इसके लिए इस कर को हटाने में के लिए गांधी ने यह सत्याग्रह चलाया। यह यात्रा अहमदाबाद की साबरमती आश्रम से साबरमती आश्रम से समुद्री तट गांव दांडी तक निकाली गई, जिसमें शुरुआती में कितने लोग थे? अड़सठ व्यक्तियों ने इस यात्रा में भाग लिया था। नमक बाद में बहुत हो गया था, लेकिन शुरुआत में अठहत्तर व्यक्ति थे, नहीं ना, ठीक ना। नमक कानून के खिलाफ शुरू हुआ था दांडी सत्याग्रह। यह आपको समझ में आ गया क्यों शुरू हुआ था, इसका मुख्य उद्देश्य क्या था, क्लियर है आप लोग यहाँ तक। नेक्स्ट है, इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा, ठीक ना प्यारे बच्चों, इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा, तो आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसे आप लोग ज्वाइन कर लें। थोड़ा हेजिटेशन हो रहा है क्योंकि सुबह से भूखते हैं, ठीक ना, और यहाँ पे तो थोड़ा कुछ वर्ड मिस्टेक है, इस वजह से भी हो रहा है। देखिए संविधान निर्माण में प्रारूप समिति, प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन था पहले आप लोग कमेंट में बताइएगा, लेकिन इसका अध्यक्ष यहाँ पे दिया हुआ है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, तो कमेंट में क्या बताइएगा, ठीक ना। देखिए भूमिका का वर्णन करें तो यहाँ पे क्या उसकी भूमिका था संविधान निर्माण में, उसका यहाँ पे वर्णन करना है। देखिए संविधान सभा की सभी समितियों में से सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण समिति थी कौन सी? प्रारूप समिति। इसका गठन 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था। यह समिति सात सदस्यों की थी और इसके अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। संविधान प्रारूप समिति ने अत्यधिक परमिशन के उपरांत संविधान का प्रारूप को तैयार किया और उसे फरवरी 1948 में संविधान सभा के अध्यक्ष के समक्ष प्रस्तुत किया। देखिए संविधान सभा के चौथे अधिवेशन में प्रारूप समिति द्वारा संविधान को अंतिम रूप से प्रदान किया गया। यह प्रारूप पंद्रह पच्चीस फरवरी 1948 को एक पुस्तक के रूप में प्रकाशित हुआ। इसके बाद प्रारूप को संविधान सभा के विचार रखा गया, यानी कि उसके बाद क्या हुआ, प्रस्तुत हो, उसके बाद संविधान सभा के समक्ष इसको रखा गया। उसके बाद क्या हुआ, इस पर बहस हुआ कि हाँ ये कानून होना चाहिए, ये ऐसा होना चाहिए, ठीक ना। इसके बाद प्रारूप संविधान सभा में विचार किया गया। 15 नवंबर 1948 से 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास तक इस प्रारूप पर व्यापक विचार विमर्श हुआ, यानी कि डिबेट हुआ, बहस हुआ। देखिए मूल विचार, मूल संविधान में कितना अनुच्छेद था, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां था। और वर्तमान में कितना है, वर्तमान में 448 अनुच्छेद और 12 अनुसूचियां हैं व दो परिशिष्ट भी है, ठीक ना। संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने इस पर हस्ताक्षरित हुआ और भारत का संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकृति हुआ। इस प्रकार यह संविधान पूर्ण रूप से स्वीकृत हो गया और 26 जनवरी 1950, 1950 को संपूर्ण भारत में लागू कर दिया गया प्यारे बच्चों। तो ये था आपका नोट्स, इसे आप टेलीग्राम ग्रुप से प्राप्त कर सकते हैं। तो वीडियो लंबा हुआ होगा तो कोई बात नहीं, आप लोग इस पे थोड़ा वीडियो को दो बार देखिए, तीन बार देखिए, थोड़ा आराम से देखिएगा, ठीक ना। थोड़ा हेजिटेशन तो हुआ है, नेक्स्ट वीडियो में ऐसा नहीं होगा, फर्स्ट वीडियो में भी ऐसा नहीं था, ठीक ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और वीडियो के साथ, सेट थ्री। दोस्तों इसके बाद आपका जियोग्राफी हिंदी का सेट वन आएगा, हिंदी कोर का सेट वन अभी कुछ देर बाद अपलोड हो जाएगा, ठीक ना। और कल आपका Geography का सेट थ्री और Economics का सेट टू अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।